आज जो हमारे भुमिया ब्राह्मन एक्टा मंच के राश्ट्री अध्यक्ष आश्टोस बहिया है उनको एक SC-T Act काला कानून के गलत फर्जी केस डालके उनको जो है तीहार जेल में डाला गया है वार्थ समर्फद किये हैं परसो इसी के लिए कंडिल मार्च हम लोग निकाल र हैं कि यह जो हम लोग के ऊपर जो काला कानून एक SC-T Act नाम का जो डाला गया है इसको जो हटाया जाए तो इसके तहट जो हमारे सवन समाज के काफी सारे युवाओं भाई जो बंध है उनके खिलाफ हम लोग ये केंडिल मात्र काम है कि सभी को जिस तरीके से जो की SC-T Act के जो पिछरे जाती थे SC-T से बिलों करते थे उनको जिस तरीके से उनके से केस हटा लिया गया हम लोग का यही मांग है कि हम लोग सवन समाज के जो युवाओं भी बंध है जेल में उनके उपर से भी केस को उठा लिया जा जो बंधी के दोरान हुआ था और इसी मुद्दे क को लेके हम लोग आज कंडिल मार्च निकाल रहे हैं कि हमारी मांग है कि आस्तोस विया को जल्द से जल्द रिया जा जो कि उनके उपर जो फरजी केस है उसको जल्द से जितना जल्द हो सके उसको वापस लिया जा अपने आसपास की लिटरस्ट खबरों के लिए टीवी 30 इंडिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को प्रेस करें